आज मासिक शिवरात्रि का पावन पर्व है, साथ ही गुरुवार जो कि श्री हरि विष्णु को और देवगुरु बृहस्पति को समर्पित है, वह दिन है जो कि अपने आप में अद्भुत और विशेष हो रहा है। देर रात्रि तक अपने घर में बड़े सरलतम तरीके से इन सरल उपायों को करने से आप अपने भाग्य को जागृत कर सकते हैं। शारीरिक, मानसिक कोई भी विवाह संबंधी, संतान संबंधी परेशानी चल रही है तो उसमें भी आप सभी को जो है राहत आएगी और मनोकामना भी पूर्ण होगी। गुरुजी अपनी कथाओं में कई लंबे समय से कई तरह के उपाय बतलाते आ रहे हैं। अगर उन्हें नियमबद्ध तरीके से कर लिया जाए ना, उन्हें उपाय कह लीजिए, नियम कह लीजिए, परंतु उनके प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लाभ होते ही हैं। तो प्रयत्न करें सरल सा उपाय करने का। आप सभी से अनुरोध है, कमेंट्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस महादिन पर जरूर से लिखिएगा। साथ ही लाइक करें, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। आपसे अनुरोध है सब्सक्राइब करना आप सभी भूल रहे हैं, कृपया कर दीजिएगा। अब बढ़ते हैं उपाय की तरफ। आज आप गुरुजी कहते हैं शमी का अगर पत, जो पेड़ है वह आसपास प्राप्त हो जाए ना, तो आप सभी को एक दीपक का विशेष उपाय कर लेना चाहिए। जो गुरुजी कहते हैं कि बहुत सारे उपाय हैं जो इस दिन किए जा सकते हैं। हर महीने मासिक शिवरात्रि आती है तो शमी का जो पेड़ होता है वह अपने आप में अद्भुत होता है, जिसकी गणना कर पाना मुश्किल है। तो आप सभी इसके बहुत सारे लाभ प्राप्त कर सकते हैं। कोई भी मनोकामना की सिद्धि के लिए आप सभी को इस उपाय के लिए एक लौंग की आवश्यकता होगी, एक काली मिर्च, और यह दीपक जो है घी का लगेगा और इसमें गोलबाती का ही प्रयोग होगा। और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम महामंत्र का जाप करते हुए तुमरुका जी का नाम लेते हुए आपको शमी वृक्ष के नीचे आज जो है एक लौंग और एक काली मिर्च डालकर अपनी मनोकामना कहते हुए शमी पेड़ के नीचे एक गोल बाती का घी का दीपक जरूर से लगा देना चाहिए। तो प्रयत्न करें, कहीं आसपास है तो प्रदोष काल में या घर पर ही आपने शमी का वृक्ष विशेष पूजन आराधना के लिए लगा रखा है तो इस उपाय को जरूर से कर लीजिएगा। लौंग और काली मिर्च नकारात्मक ऊर्जा का नाश कर कर हर कार्य में सफलता प्रदान करती है। तुमरुका जी का नाम ही पर्याप्त है, स्मरण ही पर्याप्त है। इन्हें ऐसा वरदान है कि आपके स्मरण करने से भक्तों के कष्ट कट जाएंगे, क्योंकि तुमरुका जी वही हैं जिन्होंने माता पार्वती और महादेव को शिव महापुराण की कथा सर्वप्रथम कहलाई थी। तो इतनी महत्वता है एक दीपक की जो कि शमी वृक्ष के नीचे लगा दिया जाए ना तो भाग्य खुल जाते हैं। तो प्रदोष काल में आज देर रात्रि तक भी इस उपाय को किया जा सकता है, आपको लाभ होना ही है। तो हमने बात कर ली प्रथम दीपक के उपाय की, बढ़ते हैं दूसरे दीपक के उपाय की। गुरुदेव कहते हैं प्रदोष व्रत करें या ना कर पाएँ, कोई आपसे कार्य बनते नहीं हैं, कोई भी आपके जो है समझ में नहीं बैठ पाता है कि मेरे उपाय कैसे सिद्ध हों या भाग्य साथ देता ही नहीं है किसी न किसी स्वरूप में, तो आप सभी को प्रयत्न करना चाहिए कि कम से कम आप तीन जगह पर जो है दीपक लगाएंगे। वह तीन स्थान हैं, सबसे पहला बेलपत्र, दूसरा महादेव के मंदिर में या महादेव के मंदिर की चौखट में या जो है आंवला पेड़ के नीचे। गुरुजी कहते हैं जो भी भक्त मासिक शिवरात्रि पर इन तीन स्थानों पर दीपक जला देता है ना, वह मासिक शिवरात्रि और संपूर्ण शिव पूजा का फल प्राप्त कर लेता है। तो पूर्ण रूप से विश्वास से कीजिएगा। गुरु जी की कथा में से सुनकर ही आप सभी को सरल से उपाय बताना समझाना चाह रही हूँ, तो प्रयत्न करें इन उपायों को करने का। दो उपाय हमने जान लीजिए। अब बढ़ते हैं तीसरे उपाय की तरफ। तीसरा उपाय, अपने हाथ की हथेली में लंबे समय से कोई मकान की इच्छा है, प्रॉपर्टी चाहिए, विवाह की परेशानी या कोई भी दिक्कत है, तो गुरुजी कहते हैं जब भी मासिक शिवरात्रि पड़े सात सेवन की संख्या में आपको अपने हाथ की हथेली में काली तिल लेनी है और सेवन की संख्या में ही आपको काली मिर्च लेनी है, ठीक है। और आप सभी को एक लौंग लेनी है और यह सभी चीज़ें जो है आप सभी को अपने घर में घुमाना है पहले पूर्ण रूप से, और उसके बाद शिव मंदिर में जाकर या घर के ही शिवलिंग पर आप सभी को बड़े सरलतम तरीके से समर्पित कर देना है। देखिए बहुत सरल सा कार्य है, कोई पैसा लगना है ना कोई ज़्यादा समय लगना है। घर पर ही रसोई में यह चीज़ें उपलब्ध होती हैं, तो क्यों ना इस उपाय को कर लिया जाए। मासिक शिवरात्रि का पावन पवित्र दिन है, भाग्य को प्रबल करने के लिए यह उपाय बहुत सरल है, तो इस उपाय को भी आप सभी कर सकते हैं। अब इसके अलावा एक और सरल सा उपाय है जो कि मासिक शिवरात्रि पर किया जा सकता है, जिसमें गुरुदेव कहते हैं जब भी मासिक शिवरात्रि का पावन पर्व पड़े, बड़ी शिवरात्रि हो या जो है हर महीने पड़ने वाली शिवरात्रि हो, तो आप सभी को सामान्य सरल तरीके से घर के मंदिर में एक दीपक लगाना है और जल का लोटा जो लेना है ना, जल का लोटा जो लेना है उसमें आप सभी सेवन अक्षत अर्थात जो चावल परिपूर्ण रूप में होते हैं उन्हें अक्षत कहा जाता है, तो सेवन की संख्या में, सात की संख्या में अक्षत डालने हैं। पांच बेलपत्र डालनी है। पांच बेलपत्र चाहे तो शिव मंदिर से चढ़ी हुई भी ले सकते हैं, इच्छा आपकी है। पांच बेलपत्र, सात की संख्या में अक्षत, एक समी पत्ता आप सभी को जल के लोटे में डालकर शिव मंदिर में जाकर या घर के ही मंदिर में, इच्छा आपकी है, शारीरिक पीड़ा है तो घर पर भी करने में कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको पूर्ण रूप से समर्पित कर देनी है। देखिए सरल सरल से उपाय हैं, कोई चीज़ समझ में ना आई हो ना तो पूछ लीजिएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि कार्य सरल हैं परंतु इनके लाभ अनगिनत हैं। जिसने इनको किया है ना उन्होंने इसका फल तुरंत प्राप्त किया है। तो घर के मंदिर में सरलतम तरीके से दीपक लगाना है, चाहे तो शिव मंदिर में भी लगाएं, इच्छा आपकी है। साथ के साथ जल के लोटे में पांच बेलपत्र, सात की संख्या में अक्षत और एक समय का पत्ता साधारण सरल तरीके से आपको समर्पित कर देना है। इतने सारे मैंने उपाय बता दिए आप सभी को, इससे पहले भी मैंने उपाय बताए हैं, कृपया उसमें से भी आप चुनकर कोई सरल सा उपाय कर सकते हैं। आज देर रात्रि तक इनमें से कोई चीज़ भी जो आपको जो है सरल लगे, जो मैं कर सकती हूँ, उसे आप सभी सोच कर समझ कर हर एक परेशानी के लिए, कोई भी छोटी परेशानी, बड़ी परेशानी, कोई भी शारीरिक, मानसिक, वैवाहिक या कोई भी अड़चन हो रही हो तो उन सभी के लिए आप यह उपाय कर सकते हैं। निश्चित ही आप देखेंगे कि शारीरिक दुर्बलता दूर हो रही है, भाग्योदय हो रहा है, कष्ट स्वयं ही मिट रहे हैं। तो करके देखिएगा, लाभ आपको मिलना ही है। साथ ही आज गुरुवार का विशेष दिन है तो आप सभी कोशिश करें आवश्यक रूप से तुलसी माँ में दीपक लगाएंगे, घर के मंदिर में दीपक लगाएंगे, केले वृक्ष में दीपक लगाएंगे, बेलपत्र वृक्ष में दीपक लगाएंगे और साथ के साथ पीपल वृक्ष। इन पांच स्थानों में अगर जिसने दीपक लगा दिया ना आज केले वृक्ष के साथ साथ, तो उसके भाग्य प्रबल होते हैं। श्री हरि विष्णु की असीम कृपा प्राप्त होती है। आज के दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय महामंत्र का जाप करना, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम महामंत्र का जाप करना सब पीड़ाओं को दूर करता है और शारीरिक विकृतियों को दूर कर कर मनोकामना तुरंत दूर करता है। तो आप सभी प्रयत्न करें कुछ विशेष करने का, चाहे तो दीपक के उपाय करें, चाहे तो आप सभी जो है इन सरल से उपायों को चुनकर कर सकते हैं। मासिक शिवरात्रि का दिन साधारण सरल नहीं है दोस्तों, इसके लाभ अनगिनत है। साथ के साथ दो मुखा दीपक का उपाय भी आप कर सकते हैं। एक दीपक के अंदर शिव और शक्ति का ध्यान करते हुए दो लंबी बत्ती का प्रयोग करें, घी उसमें डालें। अब इस दीपक को दो स्थानों पर आप लगा सकते हैं, चाहे तो बेलपत्र के वृक्ष के नीचे, चाहे तो महादेव के मंदिर में। गुरुजी कहते हैं जो भी भक्त अपनी मनोकामना कहते हुए शिव और शक्ति का मिलन करवा देता है, जीवन में उसके सब कार्य स्वतः ही बन जाते हैं। तो प्रयत्न करें शिव शक्ति मिलन का दीपक लगाएं या प्रथम में बताए गए दीपक लगाएं। जो भी आपकी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार आप कर पाए ना, उन कार्यों को करने का आप प्रयत्न करें। जीवन में हर कार्य बनते आपको दिखेंगे और अनंत लाभ इनके कहे गए हैं। साधारण सरल भाषा में, और मैंने विशेष तौर पर तुरंत जो है कई उपाय बता दिए हैं, चुन कर कीजिएगा। जय श्री राधे, हर हर महादेव।